Hello everyone, my name is Manoj, welcome back to this YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्स करेंगे Hikvision का newly launch I D S series का D V R, जो कि seven one double zero series का है, यानी कि प्लास्टिक बॉडी का है। अभी तक आपने देखा होगा जो AcuSense D V R आते हैं वो मेटल बॉडी में आते थे और वो seven two double zero series के थे, बट अभी Hikvision ने seven one double zero series में भी AcuSense D V R निकाल दिया है, जो कि प्लास्टिक बॉडी का है। मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए यहाँ पर हमारे पास है Hikvision का AcuSense D V R seven one double zero series का और प्लास्टिक बॉडी का है। अब ये जो D V R है ये रेगुलर जो हमारे D V R आते थे H Q H I series के, उनको रिप्लेस करने के लिए बनाया गया है। अब आप रेगुलर सीरीज़ के D V R ना लेकर आप I D S series के स्मार्ट D V R ले सकते हो, क्योंकि जो अभी Hikvision ने कैमरे भी लॉन्च किए हैं जो कि ड्यूल लाइट कैमराज है, वो सब स्मार्ट D V R पर ही काम करेंगे, या फिर जो पी I R cameras है वो भी स्मार्ट D V R पर काम करेंगे। तो आपको स्मार्ट D V R ही लेना चाहिए I D S series का। अब जो इसका मॉडल नंबर है वो है I D S seven one zero four चार चैनल के लिए, जीरो एट आठ चैनल के लिए और सिक्सटीन सोलह चैनल के लिए H Q H I M one slash S. तो ये जो D V R है इसको आप स्मार्ट फंक्शन के लिए यूज़ कर सकते हो और काफ़ी बढ़िया D V R है। तो आज हम इसे अनबॉक्स करेंगे, इसका पूरा सेटअप करेंगे और इसमें जो ड्यूल लाइट कैमराज है वो भी चलाकर देखेंगे कि कितनी अच्छी ये क्लैरिटी देता है उसमें और किस तरह से इसके जो फंक्शंस हैं वो परफॉर्म होते हैं। तो चलिए विदाउट एनी डिले वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं।
तो गाइज यहाँ पर है हमारे पास Hikvision का newly launched AcuSense D V R जो कि प्लास्टिक बॉडी में है। AcuSense D V R है seven one double zero series का। अब ये जो D V R है स्मार्ट D V R है, AcuSense technology को यूज़ करेगा। Smart playback by human and vehicle, यानी कि ह्यूमन एंड व्हीकल को ईजिली क्लासीफाई कर सकता है प्लेबैक में। आपको अलग से पॉइंट दिखाएगा कि ये इस टाइम पे कोई ह्यूमन आया, इस टाइम पे कोई व्हीकल आया। उसके अलावा H dot two six five का इसमें कंप्रेशन रेशो है। Then अगर हम देखें यहाँ पर ऑडियो वाया कोएक्स केबल लिखा हुआ है, यानी कि ये सभी पोर्ट्स में इनबिल्ट माइक वाले कैमरे सपोर्ट करेगा। Then इसमें high definition real time recording रहेगी, मल्टी चैनल सिंक्रोनाइज प्लेबैक, यानी कि एक साथ चार कैमरे पांच कैमरे की प्लेबैक देख सकते हो इस D V R में। एंड अगर यहाँ पर मैं आपको इसका मॉडल नंबर दिखाऊं तो यहाँ पर देखिए इसका जो मॉडल नंबर है वो है I D S seven one zero eight H Q H I M one slash S. इसके अलावा यहाँ पर देखिए H dot two six five का कंप्रेशन रेशो है, अप टू फोर मेगापिक्सल तक के कैमरे आप इसमें लगा सकते हो। इवन आप इसमें थ्री के कैमरे भी ईजिली लगा सकते हो। तो फटाफट से इसको हम ओपन करते हैं और देखते हैं कि ये जो D V R है क्या सेम दिखने में है या कुछ अलग है। तो फटाफट से इसको ओपन करेंगे हम। तो यहाँ पर देखिए ये जो D V R है ये बिल्कुल सेम D V R है जो हमारे रेगुलर सीरीज़ के D V R होते थे।
ये देखिए बिल्कुल सेम डी we are है, मतलब आप देखकर फ़र्क नहीं कर सकते कि AcuSense D we are है या फिर जो हमारे रेगुलर डी we are जो पहले से आते रहे हैं वही डी we are है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसके बी एन सी पोर्ट दिए गए हैं, V G A, H D M I, audio in audio out का पोर्ट है, then LAN port है, टू यू एस बी port है और यहाँ पर पावर पोर्ट इसका दिया गया बारह वोल्ट के लिए। अब इसका अगर हम यहाँ पर देखें, अब यहाँ पर देखिए इसका जो मॉडल नंबर है यहाँ पर दिया हुआ है I D S seven one zero eight H Q H I M one slash S. अब सिर्फ आप मॉडल नंबर देखकर ही रिकग्नाइज कर सकते हो कि ये AcuSense D we are है या फिर नॉर्मल रेगुलर डी we are है। तो कस्टमर के लिए पहचान पाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। तो इसके अलावा यहाँ पर देखें तो हमें अगेन एडेप्टर मिलता है। बाकी सारी जो रेगुलर हमारे डी we are के साथ एसेसरी आती है वही सारी है। एडेप्टर है, माउस है, यहाँ पर देखिए हार्ड डिस्क के स्क्रू दिए गए हैं, यहाँ पर दो केबल्स दी गई हैं हार्ड डिस्क के लिए, पावर केबल, साटा केबल। तो यही सब कुछ इस डी we are में है। तो फटाफट से इसको हम लगाएंगे।
हमने डी we are को कर दिया है सेटअप। तो यहाँ पर देखिए ये डी we are हमने सेटअप कर दिया है, पावर सप्लाई यहाँ पर लगा दी है और हमारे दो कैमरे यहाँ पर चल रहे हैं। यहाँ पर हमारे कैमरे लगे हुए हैं। अब ये जो कैमरा है ये ड्यूल लाइट कैमरा है और ये जो कैमरा है ये टू मेगापिक्सल का नॉर्मल कैमरा है विद ऑडियो। और फटाफट से यहाँ पर हम इसकी सारी सेटिंग आपको करके दिखाते हैं।
सो गाइस, हमने अपने डी we are को सेटअप कर दिया है। यहाँ पर आपको दो कैमरे चलते हुए दिख रहे होंगे। जो फर्स्ट कैमरा है वो है dual light camera, smart camera है, और जो सेकंड कैमरा है वो है रेगुलर टू मेगापिक्सल का कैमरा विद माइक। यानी कि हमारे जो दोनों ही कैमरे हैं वो इनबिल्ट माइक वाले कैमरे हैं। और इस डी we are में आप जितने चैनल का आप डी we are लेते हो उतने ही आप इनबिल्ट माइक वाले कैमरे लगा सकते हो। तो जो हमारा डी we are है उसका जो इनिशियल सेटअप है वो हमने कंप्लीट कर दिया है। जो स्टार्टअप विजार्ड है वो कंप्लीट कर चुके हैं, सेम है, ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं है, हमने ऑलरेडी काफ़ी सारे वीडियोज़ में वो करके दिखाया हुआ है। और जो हार्ड डिस्क है उसको भी हमने इनिशियलाइज कर दिया है, इंस्टॉल कर दिया है और वो काम कर रही है परफेक्टली। तो अभी देखिए जो ये डी we are है, अब ये स्मार्ट डी we are है। अब इस डी we are में और जो हमारे नॉर्मल डी we are होते हैं उसमें क्या डिफरेंस है। अब देखिए अगर इसको हम स्मार्ट डी we are बोलते हैं तो स्मार्ट डी we are का क्या काम है। स्मार्ट डी we are का काम है कि आपकी लाइफ को ईजी बनाना, मतलब आप ज़्यादा झंझट में ना पड़ें, जो चीज़ आपने देखनी है फटाफट से ये डी we are समझ जाए कि हाँ आपने वो चीज़ देखनी है और आपके सामने वो चीज़ रख दे। तो यही फंक्शन होता है स्मार्ट डी we are का। अब इसमें कौन कौन से ऐसे फंक्शन है जो इसे स्मार्ट बनाते हैं उस पर बात करते हैं। तो अगर हम मेन मेन्यू पर जाते हैं तो सबसे पहला जो हमारा फंक्शन आता है वो आता है प्लेबैक का। अब देखिए प्लेबैक का आपको पता होगा, जब भी आप प्लेबैक करते हो, आप कोई भी इवेंट आपके साथ होता है वो आपने देखना है कि क्यों हुआ, कब हुआ, किस टाइम हुआ, तो आपको पूरी रिकॉर्डिंग देखनी पड़ती है। ऐसा नहीं है कि आप ईजिली सर्च कर सकें कि हाँ भाई इस टाइम हुआ था या इस टाइम हुआ था, फटाफट से उसी पोजीशन पर जा चुके हैं, ऐसा नहीं होता। तो आपको पूरी रिकॉर्डिंग देखनी पड़ती है। बट इस डी we are में देखिए क्या है, अगर हम प्लेबैक पर जाते हैं और कोई भी एक कैमरा आपने सिलेक्ट करना है, ये हमने कैमरा सिलेक्ट कर लिया, यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, ह्यूमन का एंड व्हीकल का।
तो अगर आप ह्यूमन के पॉइंट ऑफ व्यू से सर्च कर रहे हैं कि कोई ह्यूमन हमारे कैमरे के आगे आया, उसने कुछ किया और उसको आपने देखना है, तो आपने ह्यूमन पे सिलेक्ट करना है। यहाँ पर हमने ह्यूमन पर सिलेक्ट कर दिया और जैसे ही आप सिलेक्ट करते हैं यहाँ पर आता है स्किप नॉर्मल वीडियोज़। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो जो आपके नॉर्मल वीडियो स्किप हो जाएंगे। ये देखिए सीधा मैं नज़र आ रहा हूँ, जबकि उससे पहले मैं नज़र नहीं आ रहा था। तो सीधा जब तक मैं कैमरे के सामने रहूँगा ये वही वीडियो प्ले करेगा, बाकी जब कैमरे के सामने कोई नहीं है तो वो वीडियो वो प्ले नहीं करेगा। हालांकि रिकॉर्ड वो भी हुआ है बट वो प्ले नहीं करेगा, सीधा आपको जो मेन आपका टारगेट है वही दिखाएगा। उसके बाद यहाँ पर व्हीकल का भी ऑप्शन है, अगर आप व्हीकल के ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो सिर्फ आपको गाड़ियाँ दिखाएगा कि कौन कौन सी गाड़ी कैमरे के आगे से पास हुई। तो काफ़ी बढ़िया बात है, तो इससे आपकी लाइफ ईजी हो जाती है। अभी हम जाते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन पर। तो यहाँ पर देखिए सर्च का ऑप्शन है, इस पर अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप सर्च कर सकते हो ईजिली। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर वीडियो का ऑप्शन है, वीडियो टाइप आप यहाँ पर करेंगे स्टार्ट टाइम एंड टाइम, और यहाँ पर कैमरा सिलेक्ट करेंगे और सर्च करेंगे तो सारी जो रिकॉर्डिंग है वो आपको लाके दे देगा। सेम आप यहाँ पर देखिए ह्यूमन का अलग से ऑप्शन है, अगर ह्यूमन की कोई रिकॉर्डिंग सर्च करनी है तो अब ये टाइम ड्यूरेशन है, और अगर मैं सर्च करता हूँ तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर सिर्फ वही रिकॉर्डिंग आई जब जब मैं कैमरे के सामने था, और कोई रिकॉर्डिंग आई नहीं। तो ये ह्यूमन का है। सेम ऐसे ही व्हीकल का भी आप सर्च कर सकते हैं। तो ये काम है इस डी वी आर का, मतलब आपकी लाइफ काफ़ी ज़्यादा ईजी बना देता है। तो तभी मैं बोलता हूँ आपको AcuSense D we are पर ही जाना चाहिए, ताकि जब भी इस तरह की प्रॉब्लम हो, क्योंकि कैमरे हम इसी वजह से लगाते हैं कि अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो हम ईजिली देख सकें, तो ये आपकी लाइफ को ईजी बना देता है। तो ये हमारा था सेकंड फंक्शन। उसके बाद हम थर्ड फंक्शन पर चलेंगे। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपकी सारी सेटिंग आ जाती है। देखिए जो नॉर्मल सेटिंग है वो सभी डी वी आर में सेम है। मैं आपको बताता हूँ कि कौन सी सेटिंग इस डी वी आर में अलग है। तो हम सीधा इवेंट पर चलते हैं। तो यहाँ पर हम इवेंट पर गए तो सबसे पहले नॉर्मल इवेंट। अब नॉर्मल इवेंट में देखिए क्या है, अब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, इसको अनेबल करेंगे, तो जैसे ही आप अनेबल करेंगे उसके बाद जो ये इवेंट है ये स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर आप टारगेट डिसाइड कर सकते हैं, आपने ह्यूमन का टारगेट रखना, व्हीकल का रखना है या दोनों का रखना है। तो उसकी मोशन पर जो ये हमारा डी वी आर है ये रिएक्ट करेगा। तो यहाँ पर देखिए अब हमने आर्मिंग शेड्यूल पर जाएंगे तो यहाँ पर आप शेड्यूल सेट कर सकते हो कि किस टाइम पर ये सब हो, मतलब ये जो आप इवेंट सेटअप करने जा रहे हो वो किस टाइम पर हो, किस टाइम से किस टाइम तक आपने देखना है, तो वो आप देख सकते हैं। Then linkage action पर कि अगर ये इवेंट हो रहा है तो उस टाइम पे क्या एक्शन हमने लेना है वो भी आप यहाँ पर डिसाइड कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपने एरिया सिलेक्ट करना है। अगर मैं बेसिक से स्टार्ट करूँ तो सबसे पहले आपने एरिया सिलेक्ट करना है कि कौन सा एरिया, यहाँ से आप ड्रा भी कर सकते हो कोई पर्टिकुलर एरिया इस तरह से।
ये देखिए ऐसे आप ड्रा कर सकते हो एरिया जैसे मर्जी। तो सबसे पहले आपने देखना है कि किस एरिया में आप चाहते हो कि कोई भी ह्यूमन आए तो आपके पास अलार्म आए। तो यहाँ पर आपने एरिया सिलेक्ट कर लिया, या फिर आप चाहो तो बाय डिफ़ॉल्ट इसमें पूरा एरिया भी आ जाता है, ठीक है। तो ये हमारे पास ये बाय डिफ़ॉल्ट हमारा जो एरिया है वो पूरा है। उसके बाद हम जाएंगे आर्मिंग शेड्यूल में। इसमें आपने शेड्यूल करना है कि ये सब किस टाइम पर हो, कि किस टाइम पे आपको अलार्म चाहिए कि कोई भी आपके कैमरे के सामने आए तो वो अलार्म जनरेट करे। तो वो आप यहाँ पर सेटिंग कर सकते हो, Monday, Tuesday, Wednesday. Then linkage में है, अगर सेम टाइम पर जब आपने चाहा उस टाइम पर कोई बंदा आता है उस कैमरे के आगे तो क्या एक्शन होना चाहिए, डी वी आर क्या एक्शन ले। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले अलार्म पॉपअप, यानी कि जो आपकी विंडो है, आपके जो स्क्रीन है उस पर चार कैमरे चल रहे हैं एक साथ, लेकिन जैसे किसी भी एक कैमरे में मोशन को डिटेक्ट करेगा कैमरा, कोई ह्यूमन को डिटेक्ट करेगा, तो वो एक सिंगल कैमरा पूरी स्क्रीन पर आ जाएगा, मतलब बड़ा हो जाएगा वो कैमरा, ताकि आपको ईजिली पता चल सके कि हाँ भाई अभी इस कैमरे में कुछ ना कुछ हुआ है। उसके बाद सेकंड है बजर अलार्म का, अगर इस पर क्लिक करेंगे तो डी वी आर में बीप साउंड आएगा उसी टाइम पर। Then notify surveillance centre है, अगर आपने अपना डी वी आर ऑनलाइन किया हुआ है तो आपके ऐप पर नोटिफिकेशन ये देगा, वो भी काफ़ी बढ़िया बात है। उसके बाद ईमेल है तो वो ईमेल भी आपको सेंड करेगा। उसके बाद है अलार्म आउटपुट लिंकेज, अगर आपके डी वी आर में आउटपुट पोर्ट है जो कि इस डी वी आर में नहीं है, अगर आप जो सेवन टू डबल ज़ीरो वाले सीरीज़ वाले डी वी आर है उसमें आपको अलार्म पॉपअप का ऑप्शन, जो आउटपुट है अलार्म आउटपुट का ऑप्शन मिलेगा। मैंने इसके बारे में ऑलरेडी वीडियो भी बनाया हुआ है कि कैसे आप उसको कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो इस डी वी आर में वो नहीं है, तो फिलहाल इसमें बात करने की हमें ज़रूरत नहीं है। Then trigger है कि कौन सा चैनल, कौन सा कैमरा आप ट्रिगर करवाना चाहते हो। बाय डिफ़ॉल्ट ये वन ही रहेगा, मतलब जो कैमरा आप यहाँ पर सिलेक्ट कर रहे हो वही रहेगा। उसके बाद है यहाँ पर ऑडियो एंड लाइट का ऑप्शन, तो यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे तो उस टाइम पे कैमरा लाइट ग्लो करेगा। अब ये जो हमारा ड्यूल लाइट कैमरा है ये सिर्फ नाइट में लाइट ग्लो कर सकता है, दिन में नहीं कर सकता। लेकिन जो पी I R cameras होते हैं उनमें लाइट आती है, वो उस टाइम पे लाइट को ग्लो करते हैं, फ्लक्चुएट करते हैं, जिससे कोई भी अगर आता है उसको दिखता है कि हाँ भाई कैमरे में कुछ हो रहा है, तो शायद कोई मुझे देख रहा है, तो इस तरह से यूज़ होता है। तो ये यहाँ पर आपके तीनों ही ऑप्शन है जो कि इस डी वी आर के लिए ही बने हुए हैं। तो आप इस डी वी आर में पी I R camera लगा सकते हो, आप इस डी वी आर में ड्यूल लाइट कैमरा लगा सकते हो, जो स्पेशल कैमरा है वो सब इस डी वी आर में चलेंगे। तो अभी देखिए मैं क्या करता हूँ, एक हम इवेंट करते हैं। सबसे पहले हम नॉर्मल इवेंट में जाएंगे, तो इसको मैं अप्लाई करता हूँ। ये मैंने अप्लाई किया। अब ये देखिए यहाँ पर ब्लू लाइन आपको दिख रही होगी, इसका मतलब हमने सारा एरिया सिलेक्ट कर लिया। तो उसके बाद हम इसे अप्लाई करेंगे तो ये अप्लाई हो गया। आर्मिंग शेड्यूल में हम schedule twenty four x seven ही रखेंगे। अगर आप चाहो तो अपने हिसाब से शेड्यूल सेट कर सकते हो कि आपको सिर्फ दो घंटे का टाइम चाहिए या फिर कुछ भी अपने अकॉर्डिंग आप कर सकते हो। Then linkage में हम एक तो अलार्म पॉपअप रखेंगे और बज़र का साउंड रखेंगे।
और उसके बाद यहाँ पे कैमरा लाइट। अब ये जो लाइट वाला है, क्योंकि ये ड्यूल लाइट कैमरा, बट ये रात में ही काम करेगा, दिन में तो इसकी लाइट नहीं जलेगी, तो ये रात में ही काम करेगा। जब भी कोई कैमरे के सामने आएगा, मतलब नॉर्मली ये ब्लैक एंड वाइट ही रहेगा कैमरा, जब भी कोई कैमरे के सामने आता है कैमरा अपनी लाइट ग्लो करेगा और कलर विज़न आपको दिखाएगा। तो फ़िलहाल हमने यहाँ पर इसको अप्लाई कर दिया है। यहाँ से आप सेंसिटिविटी एडजस्ट कर सकते हो, यहाँ से आप फॉल्स अलार्म रिडक्शन कर सकते हो। अब ये ए आई पर है, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर है, तो ये ऑटोमेटिकली जैसे जैसे इवेंट होते रहेंगे जो डी वी आर है खुद से सीखता रहेगा, ऑटो लर्निंग करता रहेगा और उसके अकॉर्डिंग आपको बेस्ट रिजल्ट देगा। उसके बाद यहाँ पर टारगेट डिटेक्शन आप रख सकते हैं, ह्यूमन है या व्हीकल है। तो हमने फर्स्ट कैमरे के लिए कर दिया, अब अप्लाई करेंगे। अब मैं लाइव वापस जाता हूँ मेन स्क्रीन पर। तो अब देखिए, अब मैं यहाँ से गुजरूँगा, कैमरे के सामने आऊँगा और कैमरा उसी टाइम पे पॉपअप देगा आपको। अब देखिए, तो ये देखिए, तो यहाँ पर आपने देखा जैसे ही मैं कैमरे के सामने गया, कैमरे ने बीप का साउंड दिया और जो विंडो है वो पॉपअप हो गई, बड़ी हो गई, सिंगल स्क्रीन आ चुकी। अभी हमारे जैसे दो कैमरे हैं, टोटल चार कैमरों की स्क्रीन है, वो सिंगल स्क्रीन आ गई थी। तो ये तो है हमारा नॉर्मल इवेंट जो मोशन डिटेक्शन है। अब सेम टाइम पर अगर रात की हम बात करें, अब हमने इसको अप्लाई तो किया हुआ है, जो लाइट वाला है हमारा, आ, ये देखिए यहाँ पर हमने अप्लाई किया हुआ है। तो रात के टाइम पर क्या होगा, नॉर्मल तो ब्लैक एंड वाइट रहेगा, जो I R रहेगी वो ऑन रहेगी। जैसे ही कैमरे के सामने कोई भी मोशन होगी तो उसकी लाइट जल जाएगी और आपको कलर विजन आपको देगा नाइट के टाइम पर, तो बहुत बढ़िया बात है। Then उसके बाद हम जाएंगे पैरामीटर प्रोटेक्शन पर। अब देखिए हमने इसको ऑन किया हुआ है, अगर हम पैरामीटर प्रोटेक्शन पर जाते हैं और इसको ऑन करते हैं तो यहाँ पर ये बोलता है this function is conflicted with the motion detection, तो डिसेबल करो आप मोशन डिटेक्शन को। तो अभी मैं क्या करूँगा, वापस से जाऊँगा, इसको डिसेबल करेंगे हम। सो हमने जो नॉर्मल इवेंट है उसको हमने कर दिया है डिसेबल। अभी हम जाएंगे पैरामीटर प्रोटेक्शन में और इसको अनेबल करेंगे। तो यहाँ पर हमने अनेबल कर दिया है। उसके बाद हम ड्रॉ लाइन करेंगे, तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो एक पॉइंट हम यहाँ पर बनाते हैं और दूसरा पॉइंट यहाँ पर बनाते हैं। तो अब देखिए हमने लाइन क्रॉसिंग बना दी है। तो अभी कोई भी अगर बी से ए के पॉइंट पर जाएगा तब भी अलार्म जनरेट होगा, ए से बी के पॉइंट पर आएगा तब भी अलार्म जनरेट होगा। तो यहाँ पर हम इसे अप्लाई कर देते हैं और साथ में आप देखिए यहाँ पर डिटेक्शन टारगेट सिलेक्ट कर सकते हो, ह्यूमन का या व्हीकल का, जो अपने अकॉर्डिंग हमने दोनों ही सिलेक्ट किया हुआ है। Then आपने जाना आर्मिंग शेड्यूल में, तो इसको हम ट्वेंटी फोर एक्स सेवन रख सकते हैं। Then हम जाएंगे लिंकेज पर। तो सबसे पहले हम अलार्म पॉपअप विंडो पर सिलेक्ट करेंगे ताकि जब भी कैमरा डिटेक्ट करे मोशन को या लाइन क्रॉसिंग को तो उस टाइम पर वो बड़ा हो जाए जो भी कैमरा डिटेक्ट करे। Then buzzer alarm, ताकि हमारा जो डी वी आर है वो भी साउंड करे। और यहाँ पर आप ट्रिगर पॉइंट कर सकते हो, कौन सा कैमरा आपने ट्रिगर करवाना है। और यहाँ पर आपने कैमरा जो लाइट है उसको भी आप अगर चाहो तो ऑन कर सकते हो। तो मैंने अप्लाई कर दिया है। तो अभी मैं जाता हूँ उस साइड में और देखता हूँ लाइन क्रॉसिंग करने के बाद क्या अलार्म जनरेट होता है या नहीं होता। Let's see.
तो यहाँ पर देखिए जैसे ही मैंने लाइन को क्रॉस किया सेम टाइम पर जो हमारा अलार्म है वो जनरेट हो गया। तो ये थी हमारी लाइन क्रॉसिंग डिटेक्शन। उसके बाद अगर मैं आपको दिखाऊं, देखिए वापस हम इवेंट में चलते हैं, पैरामीटर प्रोटेक्शन में चलते हैं, तो ये तो लाइन क्रॉसिंग हो गई हमारी। Then यहाँ पर इंट्रूजन का भी ऑप्शन है और अगर आप इसे भी अप्लाई करते हो, यहाँ पर देखिए तो ये अप्लाई हो चुका है। और उसके बाद यहाँ पर आप एरिया ड्रॉ कर सकते हो किस एरिया में आपको चाहिए। अगेन लिंकेज मेथड वो सब आप कर सकते हो। सेम है हमारा फेस रिकग्नाइजेशन पर, तो यहाँ पर आप फेस कैप्चर कर सकते हो, फेस को डिटेक्ट कर सकते हो, या फिर लाइब्रेरी के अंदर भी आप जो फेस लाइब्रेरी है उसमें आप जो पिक्चर्स है वो डाल सकते हो। और comparison, I I think comparison तो इसमें नहीं होगा, खाली डिटेक्शन एंड रिकग्निशन होगा, तो ये भी आप इजीली कर सकते हो। तो ये तो हमारे मेन पॉइंट हो गए। अब जो हम ये सब करेंगे, जो इवेंट ये होगा, उसको हम कहाँ पर देख सकते हैं? क्या हमें वापस से प्लेबैक में जाकर देखना पड़ेगा? बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये स्मार्ट डी वी आर है, इसमें अलग से फंक्शन दिए गए हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर आपका अलार्म का पॉइंट है, तो यहाँ पर अगर आप जाओगे अलार्म के पॉइंट पर, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर स्मार्ट इवेंट में आपका आ गया लाइन क्रॉसिंग डिटेक्शन। तो मैं इसको सबसे पहले आपको दिखाता हूँ। देखिए आप डायरेक्टली यहाँ पर आकर देख सकते हो, आपको अलग से प्लेबैक में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर मैं यहाँ पर प्ले करूँ
पर जाएगा तब भी अलार्म जनरेट होगा। प्ले कॉपी करेंगे
तो ये देखिए, ये मैंने आपको जाकर दिखाया, तो ये पूरा का पूरा जो कैप्चर था वो यहाँ पर अलग से स्टोर हो चुका है।
मैंने लाइन को क्रॉस किया, सेम
सेम अगर मैं दिखाऊं आपको, ये देखिए इसमें भी,
अप्लाई कर देखता हूँ लाइन होगा।
ये देखिए, तो इस तरह से आपके यहाँ पर लाइन क्रॉसिंग के आगे, बेसिक इवेंट में यहाँ पर आपके मोशन डिटेक्शन के आगे हैं। तो अगर यहाँ पर क्लिक करें तो ये देखिए यहाँ पर मोशन को डिटेक्ट किया था। तो इस तरह से आपके यहाँ पर मोशन डिटेक्शन के आगे, तो यानी कि जितने भी स्मार्ट फंक्शन ये कैप्चर करेगा यहाँ पर अलग से आप देख सकते हो अलार्म फंक्शन में जाकर, जो कि बहुत बढ़िया बात है। मतलब ये जो डी वी आर है स्मार्ट डी वी आर है और आपका टाइम भी बचाएगा और आपको बेस्ट से बेस्ट फीचर भी देगा, ताकि आप इस डी वी आर का पूरी तरह से यूज़ कर सको। तो आपको ये सब पता होना चाहिए कि किस तरह के डी वी आर मार्केट में आ रहे हैं और उसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, कैसे हम कस्टमर को बता सकते हैं कि क्या क्या फंक्शन यहाँ पर अवेलेबल है। अगर किसी फंक्शन कस्टमर की इस तरह की रिक्वायरमेंट हो तो उसको आप ये चीज़ें बता सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।